अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel kitchen with zam. तो आज जो रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ वो पोटैटो लवर्स के लिए है। इवन अगर बच्चे आपके वेजिटेबल्स ऐसे नहीं खाते हैं तो आप लोग जो है वो इस तरीके से उन्हें वेजिटेबल्स जो है वो दें, वो शौक़ से खाएंगे। तो मैं आलू के ऐसे कबाब आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जिसमें वेजिटेबल्स भी यूज़ होंगी। चार अदद मीडियम साइज़ के आलू मैंने बॉयल होने के लिए रख दिए थे। यहाँ पर जो वेजिटेबल्स मैं यूज़ कर रही हूँ उसमें एक अदद शिमला मिर्च है, एक अदद गाजर है, एक अदद प्याज है। आप जो है वो लंच बॉक्सेस में भी किड्स को ये कबाब बना के दे सकते हैं। इसके अलावा आप बर्गर में भी जो है इन कबाब को यूज़ कर सकते हैं और टी टाइम में भी इन कबाब को बना के इंजॉय कर सकते हैं। और इन कबाब को आप तीन से चार दिन के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं, ईज़िली जो है ये स्टे कर जाते हैं। अब यहाँ पर मैंने शिमला मिर्च के सारे सीड्स जो रिमूव कर लिया, वाइट पार्ट भी इसका हटा दिया था और इसको बारीक बिल्कुल मैंने जो है वो चॉप कर लेना है। वेजिटेबल्स को आपने बिल्कुल बारीक कटिंग करना है, तभी आपके कबाब जो हैं वो सही बनेंगे। वीडियो को एंड तक देखना है, आपने कोई भी पार्ट स्किप या मिस नहीं करना। तो यहाँ पर जो है मैंने सारी वेजिटेबल्स जो है वो अच्छे से चॉप कर ली थी, शिमला मिर्च, गाजर और प्याज। इसके साथ ही मैंने पैन में एक से दो टेबल स्पून ऑयल डाला था और उसमें थोड़ा सा जिंजर पाउडर ऐड कर दिया था। यहाँ पे आप लोग जो है फ्रेश जिंजर भी यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ ही दो अदद हरी मिर्चें ली थी, उनको भी बारीक काट के मैंने इसमें शामिल कर दिया था। हल्के से इसको सौते करने के बाद हमने इसमें बाकी वेजिटेबल्स भी ऐड कर देनी है, जिसमें कि प्याज, शिमला मिर्च और गाजर है। वेजिटेबल्स को इस तरह से ऑयल में एक से दो मिनट तक हाई फ्लेम पर सौते करने का फ़ायदा ये होता है कि जब आप इसे आलू के आमेज़े में शामिल करेंगे तो कबाब आपके टूटेंगे नहीं, इनका सारा मॉइस्चर जो है वो अच्छे से लॉक हो जाता है वेजिटेबल्स का। तो आप लोगों ने जो है ये टिप याद रखनी है और कबाब बनाते हुए इसको ज़रूर जो है आपने इस टिप को यूज़ करना है। तो अब यहाँ पे मैंने प्याज, गाजर और शिमला मिर्च ऐड कर दिया है और हाई फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए इसको अच्छे से सौते कर लेना है ताकि इनका सारा पानी जो है ड्राई हो जाए और वेजिटेबल्स जो है हमारी क्रंची सी रहें। तो देखिए कितने कलरफुल सी लग रही हैं ये। तो यहाँ पर हमने एक से दो मिनट के लिए इनको अच्छे से सौते कर लिया था और अब यहाँ पे आलू जो है वो अच्छे से बॉईल हो गए थे। इसके बाद मैंने इसको जो है मैशर से अच्छे तरीके से मैश कर लिया है। साथ ही जब वेजिटेबल जो है वो ठंडी हो गई थी तो मैंने इसमें ऐड कर दी थी। आपने गरम गरम जो है वो आलू के आमेज़े में नहीं ऐड करनी। अब इसके साथ ही मैंने इसमें मसाले ऐड कर दिए हैं, जिसमें मैंने एक टीस्पून जो है वो लाल मिर्च का पाउडर डाला है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। साथ ही मैंने इसमें हाफ़ टी स्पून नमक डाला है।
साथ ही मैंने इसमें हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर डाला है। थोड़ा सा मैंने इसमें काली मिर्च का पाउडर भी ऐड किया है और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर भी डाला है। स्पाइसेस जो हैं वो आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये सारे मसाले डालने के बाद अच्छे तरीके से मैंने इसको मिक्स कर लिया था। और ये कबाब बनाते हुए इतनी अच्छी सी इसके खुशबू आती है कि पूरे घर में इसकी खुशबू फैल जाती है और खाने में इतने ही लजीज और मज़ेदार होते हैं। तो आप लोग जो है वो कबाब की इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। अब ये देखिए इसमें कोई भी हमें मैदा या कॉर्नफ्लावर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, अच्छे तरीके से ये बाइंड हो रहे हैं। अब जो हमने इसकी कोटिंग करनी है उसके लिए मैंने तीन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर लिया था, दो टेबल स्पून मैदा लिया था और इसमें पानी डालकर इसकी जो है वो एक हमने पतली सी जो है स्लरी बना लेनी है। तो आप देख सकते हैं कि इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए। इसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा नमक और काली मिर्च का पाउडर भी ऐड किया था ताकि कबाब जो है वो ऊपर की कोटिंग जो है वो फीकी ना लगे। अच्छे तरीके से उसको मिक्स कर लेना है। साथ ही मैंने जो है ब्रेड क्रम्स भी लिए थे। तो अब हमने कबाब में जो है थोड़ा सा हरा धनिया भी शामिल कर दिया है, अच्छे तरीके से उसको मिक्स कर दिया था और कबाब बना के सबसे पहले हमने जो है उसको मैदे में डिप करने हैं और उसके बाद जो है इसके ऊपर ब्रेड क्रम की कोटिंग करनी है। तीन से चार दिन के लिए आप इसको जो है वो फ्रिज में रख सकते हैं, अच्छे से स्टे कर जाते हैं। तो ये देखिए अब हमने इसके ऊपर जो है वो ब्रेड क्रम की कोटिंग कर देनी है। वन बाय वन इस तरह से हमने कबाब जो है रेडी करते जाने हैं। तो है ना मज़ेदार और आसान सी रेसिपी। तो अब यहाँ पे पैन में मैंने ऑयल डाल दिया था और उसमें कबाब जो है वो मैंने डाल दिए थे फ्राई होने के लिए। आपने जो है फ़ौरन इसकी साइड चेंज नहीं करनी, इस तरह से इसकी कोटिंग जो है वो उतर जाएगी। इसको एक साइड से अच्छे से गोल्डन कलर आने दें और फिर आपने इसकी साइड चेंज करनी है। तो मज़ेदार से आलू के कबाब जो है रेडी हो चुके हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर करना तो बनता ही है, साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से आप लोगों के लिए मज़ेदार और आसान सी रेसिपीज़ लाती रहूँगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।